sitamarhi Sheohar के बीच रेल मार्ग को लेकर अब तक जितनी भी अटकलें थी सब पर पूर्ण विराम लग चुका है। जी हां, अब यह पूरी तरह से स्पष्ट हो चुका है कि sitamarhi से Sheohar के बीच 28 किलोमीटर लंबी रेल मार्ग का निर्माण किया जाएगा। अब तक यहां के सामाजिक कार्यकर्ता और नेताओं द्वारा जिस पत्र को फर्जी बताया जा रहा था, जिस दावे को पॉलिटिकल स्टंट बताया जा रहा था, उस पर पूर्ण विराम लगाते हुए पूर्व मध्य Railway ने यह स्पष्ट कर दिया है कि 28 मार्च को 28 किलोमीटर लंबे रेल मार्ग जो कि sitamarhi से Sheohar के बीच में होगी, उसके लिए स्वीकृति दे दी गई है। इसके लिए 566 करोड़ 83 लाख की राशि भी आवंटित कर दी गई है। इस राशि से भूमि अधिग्रहण और रेल के पटरी को बिछाने का काम किया जाएगा। Sheohar सांसद रामा देवी ने बताया है कि 286 हेक्टेयर जमीन अधिग्रहण किया जाएगा। वहीं 10 पुल और 42 पुलियों का निर्माण किया जाएगा। Sheohar जिले के धनकौल और सुगिया कटसरी में स्टेशन बनेगा। बजट में इस रेल मार्ग की अनदेखी और हाई कोर्ट में एक सप्ताह पूर्व Railway द्वारा रेल मार्ग का निर्माण कराने से इनकार करने के ठीक बाद सांसद द्वारा इसकी स्वीकृति Railway से दिलाने के बाद जिले में सवाल उठ रहे थे। पूर्व मध्य Railway के मुख्य जन सूचना अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने Railway द्वारा जारी पत्र को सही करार दिया है। sitamarhi Sheohar के बीच रेल मार्ग को लेकर अब तक जितनी भी अटकलें थी सब पर पूर्ण विराम लग चुका है। जी हां, अब यह पूरी तरह से स्पष्ट हो चुका है कि sitamarhi से Sheohar के बीच 28 किलोमीटर लंबी रेल मार्ग का निर्माण किया जाएगा। अब तक यहां के सामाजिक कार्यकर्ता और नेताओं द्वारा जिस पत्र को फर्जी बताया जा रहा था, जिस दावे को पॉलिटिकल स्टंट बताया जा रहा था, उस पर पूर्ण विराम लगाते हुए पूर्व मध्य Railway ने यह स्पष्ट कर दिया है कि 28 मार्च को 28 किलोमीटर लंबे रेल मार्ग जो कि sitamarhi से Sheohar के बीच में होगी, उसके लिए स्वीकृति दे दी गई है। इसके लिए 566 करोड़ 83 लाख की राशि भी आवंटित कर दी गई है। इस राशि से भूमि अधिग्रहण और रेल के पटरी को बिछाने का काम किया जाएगा। Sheohar सांसद रामा देवी ने बताया है कि 286 हेक्टेयर जमीन अधिग्रहण किया जाएगा। वहीं 10 पुल और 42 पुलियों का निर्माण किया जाएगा।
Sheohar जिले के धनकौल और सुगिया कटसरी में स्टेशन बनेगा। बजट में इस रेल मार्ग की अनदेखी और हाई कोर्ट में एक सप्ताह पूर्व Railway द्वारा रेल मार्ग का निर्माण कराने से इनकार करने के ठीक बाद सांसद द्वारा इसकी स्वीकृति Railway से दिलाने के बाद जिले में सवाल उठ रहे थे। पूर्व मध्य Railway के मुख्य जन सूचना अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने Railway द्वारा जारी पत्र को सही करार दिया है।